हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel brothers classes के अंदर। साथियों, आज वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो री एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था उसके रिजल्ट का इंतजार कर रहे सभी युवाओं के लिए एक महत्वपूर्ण न्यूज़ है वो लेकर आया हूं। और इसकी जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है, फिजिकल की तैयारी है वो कितने क्वेश्चन सही हैं वो कर सकता है आराम से आसानी से, कितने कम से कम क्वेश्चन है वो राइट होने कंपलसरी है। तो चलिए साथियों वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो और अपने साथियों के साथ शेयर जरूर करें। तो देखिएगा साथियों, यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती के रिजल्ट डेट के बारे में बात करेंगे और इसका जो फिजिकल है वो कब होगा इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देखते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम कट ऑफ मार्क्स की, कि इसकी कट ऑफ है वो क्या रह सकती है। तो कट ऑफ की बात शुरू करने से पहले आपको बता दूं रिजल्ट की जो प्रोसेस है उसके बारे में। तो देखिएगा रिजल्ट की डेट है वो आपके सितंबर से सितंबर का लास्ट वीक और अक्टूबर का फर्स्ट वीक है उसके अंतर्गत है वो आपका रिजल्ट आने की संभावना है। रिजल्ट है वो आपका सितंबर का फर्स्ट वीक और अक्टूबर का सितंबर का लास्ट वीक और अक्टूबर का फर्स्ट वीक, इन दोनों के अंतर्गत है। इनके बीच में आपका रिजल्ट है वो आपके आने वाला है। तो अक्टूबर की पंद्रह तारीख से पहले पहले है वो आपका रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद में है वो आप फिजिकल की डेट है वो भी आपके जारी हो जाएगी। तो देखिएगा इसकी कट ऑफ की बात करते हैं, जनरल कैटेगरी की बात करेंगे। सबसे पहले मेल और फीमेल दोनों कैटेगरी के बारे में बात करेंगे। तो मेल कैंडिडेट्स फीमेल कैंडिडेट्स हैं वो इसमें से तीन से चार क्वेश्चन है वो डाउन करके चलिएगा। तो जनरल कैटेगरी की बात करें तो 95 से 98 तक का यदि आपके स्कोर हैं तो वो बिल्कुल सेफ जोन के अंतर्गत हैं। यहाँ से आप फिजिकल की तैयारी के लिए आराम से एलिजिबल हो, फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं। 95 से 98 तक यदि आपके स्कोर बन रहा है तो आप जनरल कैटेगरी से हो तो आप फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं। आगे बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की। तो ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत फीमेल कैंडिडेट्स है वही सिस्टम है आपके तीन से चार क्वेश्चन है वो इनसे बैक करके चलिएगा। तो ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत बात करें तो 92 से 94 तक का यदि आपके स्कोर बन रहा है, 90 से 94 ले लीजिएगा आप, एक दो ऊपर नीचे हो सकता है। 92 से 94 तक का यदि आपके बन रहा है स्कोर तो आप बिल्कुल आराम से हैं वो फिजिकल की तैयारी कीजिएगा, आपका 100% है वो सिलेक्शन हो जाएगा फिजिकल के लिए। आगे बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 85 से 88 तक का यदि स्कोर है तो वो बिल्कुल सेफ जोन के अंतर्गत हैं।
आगे बात करते हैं एससी और एसटी कैटेगरी की। तो एससी और एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 80 से 82 तक का यदि स्कोर है तो वो फिजिकल के लिए एलिजिबल हैं और फिजिकल की तैयारी जारी रखें। जो भी साथी अभी तक फिजिकल की तैयारी नहीं कर रहा है वो फिजिकल की तैयारी जारी रखें, सुचारू रूप से तैयारी कंटिन्यू रखें। आपकी फिजिकल डेट है वो जल्दी आ सकती है, 15 अक्टूबर के बाद में कभी भी आपकी फिजिकल डेट निकल के आ सकती है, क्योंकि 15 अक्टूबर से पहले पहले हैं वो आपका रिजल्ट है वो जारी हो जाएगा। वैसे नोटिस के अकॉर्डिंग माने तो सितंबर के लास्ट वीक के अंतर्गत है वो आपकी डेट दी गई थी कि सितंबर का लास्ट वीक है उसके अंतर्गत आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा, लेकिन 15 अक्टूबर तक है वो आपकी फिजिकल डेट है वो सामने आ जाएगी कि आपका फिजिकल है वो कब होने वाला है। तो इसके अंतर्गत वापस देख लेते हैं एक बार कट ऑफ को। तो जनरल कैटेगरी के लिए 95 से 98 तक है, फीमेल कैंडिडेट्स है वो 90 प्लस स्कोर कर रही हैं तो वो सेफ जोन के अंतर्गत हैं। ओबीसी की बात करें तो 92 से 94 हैं मेल कैंडिडेट्स, और फीमेल कैंडिडेट्स की बात करूं तो फीमेल कैंडिडेट्स है वो इसके अंतर्गत 86 से 88 तक का यदि स्कोर कर रही हैं तो वो सेफ जोन के अंतर्गत हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करूँ तो 85 से 88 तक का यदि मेल कैंडिडेट्स स्कोर कर रहा है तो सेफ जोन के अंतर्गत है। फीमेल कैंडिडेट्स की बात करूँ तो वो यहाँ पे 80 तक यदि इसको 80 प्लस स्कोर कर रही है तो वो सेफ जोन के अंतर्गत हैं, फिजिकल की तैयारी कर सकती हैं। एससी और एसटी कैटेगरी की बात करूँ तो 80 से 82 हैं वो आपके मेल कैंडिडेट्स हैं, और फीमेल कैंडिडेट्स की बात करूँ तो वो आपके 76 से 78 तक का यदि स्कोर है तो वो सेफ जोन के अंतर्गत हैं। तो साथियों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो अपने साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वैकेंसी में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।